क्यूं MSP पर ब्रह्म पैदा किया जा रहा है एक ही राज्य के है एक ही राज्य के किसानों के मन में आशंका है और वो आशंका वहां के राजनीती के कारण है यह मैं बताना चाहता हूं दूसरी बात दूसरा उनके मन में है MSP जाएगी अरे MSP नहीं जाएगी मैं कहना चाहता ह कि एक्चुली बढ़कर दिया है हर साल थोड़ी थोड़ी बढ़ती ही जाएगी कम नहीं होगी तो यह ठीक है मस्पी की बात है अब जहां तक मस्पी का लोग कह रहे कि गैरेंटी क्या है गैरेंटी 55 साल क्या थी 55 साल चल रही है न तो आगे लोगों ने चैसी चली विवस्था वह इसे आगे चले गी इसमें क्या प्रॉब्लम है तो यह किसान को समझाए जा सकता है राजनेता उनको समझा ना कठी नहीं क्योंकि वो जान बूझ कर उन्होंने जो काम किया उसको उल्टा आज भूमिका लेकर खड़े है सर कल एक एहम बैठक आपके सरकार की और किसानों के बीच होने वाली है कल की बैठक को लेकर सरकार की क्या तयारी है कैसे आप लोग किसानों को कन्विंस करेंगे उन्हें समझाबादे सरकार की सच्चाई की क्योंकि हमें सच्चाई का पक्षर रखना है इसलिए ज़्यादा तयारी नहीं करनी पड़ती सच बताना है जो है वो बताना है लेकिन सरकार ने लचिला रूख रखकर अगर गलत फेमी को ठीक करने का कोई रास्ता है तो वो भी अपनाने की तैयारी कपकी दिखाई है मुझे लगता है यही काफी है बाकी चर्चा तो यहाँ टीवी के सामने थोड़ी होगे वो तो किसानों के सामने होगे बिलकुश जी जैसे कि आप कह रहे थे कि जातर जो बिंदू है इस कानून में जुलाए गए वो कॉंग्रेस के समय से ही है और ऐसा रईशंकर प्रसाद भी प्रेस कॉंफरेंस के जरिये बकाईदा साक्ष के रूप में बता भी चुके हैं कि जातर पॉइंस पहले से ही मौझूद थे ऐसे में कॉंग्रेस ने अपना स्टैंड जो एंड वक्त पर बदल लिया विपक्षी दर के तौर पर या फिर क्यूं कहें कि राजनेतिक फाइदे के तौर पर इसको अब किसान आंदोलन के रूप में आगे बढ़ा रहे हैं पहले कॉंग्रेस सामने आई अब 24 अन्य विपक्षी पाटियों का भी समर्थन कॉंग्रेस को तमाम किसानों को हासल हो रहा है ऐसे में ये जो स्थिती इस वक्त है ना आर ना पार और तमाम किसान धरने पर बैठे हुए हैं कैसे सुलजा पाएंगे से कैसे मना पाएंगे इने किसानों को मनाना आसान है राजनेताओं को मनाना कठी निसली होता है क्योंकि उनको मालूम है कि वो जुट बोल रहे हैं तो भी वो सच के जैसा बोलेंगे ये मुद्दा है उनको मालूम है कि हम पाखंड कर रहे हैं, उनको मालूम है कि हमने EPMC के माडल कानून लाए थे और अब वो उल्टा बोल रहे हैं, उनको मालूम है दस राज्यों में EPMC के सुधार अल्रीडी लागू हो चुके है उनको मालूम है कि contract farming के कानून 15 राज्यों में हुए है बहुशा Congress के राज्य थे और contract farming लागू हुआ है अब उसका विरोध कर रहे तीसरा कानून जो है MSP तो चालू रहेगी है हम बताया है और बतादे रहेंगे और जैसे मैंने कहा 55 साल जिस तरह से MSP चल रही है वैसे ही आगे भी चलेगी तो इसमें कोई मुद्दा नहीं है और इसलिए opposition का फाइदा नहीं होगा उल्टा नुक्सान होगा लड़ाई पंजाब से शिरूए प्रकाजी अब गुजराप के किसान महराश के किसान राइस्थान के किसान भी जुड़ गए उनको भी लगा कि हमारे हित्की बात हो रही है मैं कौन कहां से कितने आये इस पर आज चर्चा नहीं करूंगा देश का बहुशा किसान ज्यादा से ज्यादा किसान ये कानून के पक्ष में है ये मैं जरूर कहूंगा लेकिन आज मैं उस चर्चा में नहीं जाना चाहता कि कहां से किसान आये, कौन किसान है, कौन नहीं है, ये नहीं मैं बात करना चाहता हूँ, कि किसान ओपर हमारा भरोसा है, किसान समझेगा, जो राजनेता समझ कर भी ना समझ ही दिखा रहे है, वो न जम्बर 2020 में जब कानून संसत से पास हुआ, उसके बाद जब विरोध शुरू हुआ, तो प्रधान मंत्री तक ने ये ट्वीट किया कि ब्रहम पहलाया जा रहा है, किसान भाई इस पर भरोसा ना करें। आपके पास है, सबसे बड़ी मशीनरी सरकार के पास है, समझाने बुझाने के लिए, तो ये ब्रहम जो है, ये अगर ब्रहम की जो सिति आप कहा रहे हैं, ये क्यों बनी होई है? नहीं देखो, देखो ब्रहम पाइदा भी किया जा सकता है, और अफवा टिक भी सकती है, और इसलिए उसको दूर करना थोड़ा कठिन काम होता है, सोशल मीडिया के जमाने में तो हमने देखा है, कि एक अफवा को कैसे जनता हाथो हाथ उठाती है, उसको दूर करने में ज्यादा समय लगता है, तो ये होता है, हम करेंगे, और हमें विश्वास है, कि हल निकलेगा, शांति पूर्ण तरीके से निकलेगा, और इसका समाधन हो का,